डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है। और अपने इसी अनभव और एक्सपटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अप्धी आर्थ डाग्नॉस्टिक सेंटर। पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए। हमने एक हाई-टेक आदियो विज्वल एमराई सिस्टम लगाया है। टेसला इमिजरिंग और डाग्नॉस्टिक सेंटर। इसे लेका छात्रों के सची ओपिय अग्रवाल से तीखी ड्रहप भी हुई। छात्रों ने आरोप लगाय कि प्रबंदन कॉलिज के हॉस्टल को बंद कर उन्हें बेचने की जुगत में लगा हुआ है। हीरा स्वीट्स को भी कॉलिज की जगे बेच दी गई है। इसे लेका कॉलिज प्रचार एकक्ष में काफी देर तक हंगामे की इस्तिती भी वनी रही है। देखे पहले कॉलिज में होती नोकछोक। मेरत कॉलिज चातरसंग अध्यक्ष सुभां मलिकने यह जनकारी थे। मैं नाम की आदीक्ष हूँ। हमारा मेरत कॉलिज के चात्र वास थे। इनन χों और जबर्दस्ति जबरन तरीके से गलत तरीके से बंद किया है और यह चैतिया है। जो होस्टल है यह चात्रवास है सदा के लिए बंद हो जाए और आम इनको बेच के हैं जैसे हीरा स्वीट सागर रतना यह बनाई गए मतलब कोई कोंप्लेक्स वगारा पना के उसको प्राइवेट कर दें प्रंसिबल साप आगे हम इनकी बाट देख रहे थे हमें इनकी जोगत है इस खबर में फिलाल इतना ही आप देख तरिये फास्टवाइट टॉन टीवी नमस्कार